सुप्रीम कोर्ट का ये ऐतिहासिक फैसला जो है वो कब्जा विवाद को लेकर है और साथ में उससे संबंधित जो मुआवजा होना चाहिए उसको लेकर है। ये जो आप फैसला देख रहे हैं ये सिविल अपील नंबर 8292 ऑफ 2021 यहाँ पर है और ये भारत पेट्रोलियम जो है कॉरपोरेशन एंड अनदर और साथ में वर्सेस जो है वो एटीएम कंस्ट्रक्शन है। अब आखिर यहाँ पर विवाद क्या हुआ, कब्जा को लेकर खास करके ये विवाद की अगर बात करें और इससे संबंधित जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं, ऐतिहासिक फैसले हैं, बहुत महत्वपूर्ण फैसले हैं। अब इसमें हुआ क्या, सबसे पहले देखें क्या है ये कानून। देखें, अगर आपकी जमीन मान लेते हैं, आप जमीन किसी को देते हैं, ठीक है, या आपकी जमीन को कब्जा कर लेता है, जबरन कब्जा कर लेता है, जैसे भी करता है। अब अगर वो अवैध तरीके से पोजीशन पर है, उसको नहीं रहना चाहिए, फिर भी वो पोजीशन पर है, तो आप जो है केस फाइल करते हैं। वो केस होता है सूट फॉर पोजीशन का, यानी आप अपना जो आपका पोजीशन होना चाहिए जब आपकी संपत्ति है तो आप अपना पोजीशन वापस प्राप्त करने के लिए केस फाइल करते हैं और ये केस आप फाइल करते हैं सिविल कोर्ट में। लेकिन अब अगर मान लेते हैं ये प्रक्रिया होते होते अगर 5 साल लग गया, ये प्रक्रिया होते होते 10 साल लग गया, तो 10 साल तक अगर वो आपकी प्रॉपर्टी को नहीं छोड़ता है, उसका पैसा कौन देगा? उससे जो आपको नुकसान हुआ वो पैसा का भरपाई कौन करेगा? तो इसी के लिए जो है यहाँ पर ये जो आप मामले देख रहे हैं, यानी अब आप केस फाइल करते हैं वो है सूट फॉर पोजीशन का, और साथ में एक और आपको केस फाइल करना है। अब उस पर जो है दोनों यहाँ पर जो केस है वो साथ साथ चलने वाला है। एक पहला क्या होगा, वो होगा यहाँ पर आप सूट फाइल कर रहे हैं किसके लिए, तो अपना जो आप पोजीशन है ना प्राप्त करना चाहते हैं, अपना जो है वो आप एक तरह से जिस जगह पर आप नहीं हैं, जो कि कब्जा कर लिया गया है, और उसके साथ जो यहाँ पर होगा वो एक और केस आप कर सकते हैं, वो है उससे संबंधित मुआवजा का। मुआवजा भी तो चाहिए। अगर आपकी संपत्ति को कोई उपयोग कर रहा है, मान लेते संपत्ति पर खेती ही कर रहा है, खेती कर रहा है तो आप खेती का फसल तो कब्जा करने वाला खा रहा है, तो उसका भरपाई कौन करेगा? भरपाई तो चाहिए। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, ऐतिहासिक फैसला आया, अगर आप भी समझेंगे तो आपको भी लगेगा कि ये अगर कोई कब्जा कर भी लिया है तो अगर, अगर वो संपत्ति को उसको वापस अगर करना पड़ गया तो फिर उसको तो कोई फायदा होने वाला नहीं है और नुकसान ही होगा। अब इसके साथ जो है यानी आपको एक केस फाइल करना है, वो यहाँ पर है मैन प्रॉफिट का, ठीक है।
प्रॉफिट का। तो ये यहाँ पर इसका जो उच्चारण है यानी उसको आप यहाँ पर कर सकते हैं, मैं यहाँ पर एम ई ए एन यानी मैन प्रॉफिट। तो ये लिखने का लेकिन जो यहाँ पर होता है वो होता है एम ई एस एन ई। अब ये दोनों केस, एक तो सूट फॉर पोजीशन का चला, उसके बाद जो मैन प्रॉफिट का यहाँ पर है, दोनों का दावा आप कोर्ट में पेश करेंगे। एक तो आपको कब्जा वापस चाहिए, दूसरा आपको उससे संबंधित मुआवजा चाहिए। अब यहाँ पर जो होगा क्या, इससे अगर मान लेते हैं आपकी संपत्ति पर कोई खेती कर रहा है या आपका दुकान कोई कब्जा कर लिया, दुकान में वो बिजनेस करना शुरू कर दिया, आपका मकान कोई कब्जा कर लिया तो मकान पे वो मान लेते हैं रेंट आ रहा होगा, या हो सकता है कि किसी अन्य प्रकार का कोई कॉमर्शियल बिजनेस ही स्टार्ट कर दिया, जो भी है आप पूरा डिटेल देंगे कि आपको उससे कितना आय होता था और जो आय होता था उसको आप जितने साल तक वो प्रक्रिया चला और उससे पहले वो जितने साल से कब्जों में है वो सारा पैसा देना पड़ेगा। किसको देना पड़ेगा? कब्जा करने वाले को, यानी कब्जा करने वाले जो हैं उनको ये पैसा वापस करना पड़ेगा। अब इस फैसले की अगर बात करें, ये जो फैसला है तो इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं और उसका आपको हम केस नंबर जो है बता ही दिए। अब सुप्रीम कोर्ट के साइट से जो है आप उसका पीडीएफ निकाल कर जो है वो पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो, है ना, 2021। अब यहाँ पर जो है ये देखें कि अ सूट ऑफ जो रिकवरी ऑफ पोजीशन है ना, और यहाँ पर मेन जो मेन प्रॉफिट है वो दोनों के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर आप जो देखें क्लेम जो है, अब ऐसा हुआ कि कोई सूट फॉर पोजीशन के लिए दावा कर दिया, कहने का मतलब है आपने क्या किया, कब्जा वापस जो है प्राप्त करने का दावा आपने कर दिया, लेकिन कब्जा वापस जो है के साथ साथ आपने उससे संबंधित जो मुआवजा होना चाहिए उसका आपने दावा नहीं किया। तो यहाँ इस केस में यही हुआ। ये जो यहाँ पर देखें जो जो पेट्रोलियम कॉरपोरेशन है और एटीएम कंस्ट्रक्शन है, इस मामले में भी ऐसा हुआ, यानी सूट पोजीशन के लिए डाला गया लेकिन प्रॉफिट के लिए जो मुआवजा है उसके लिए नहीं डाला गया, और बाद में वो डालने का प्रयास कर रहा था तो जो निचली अदालत है, हाई कोर्ट है, वहां से मामले जो है वो खारिज हो गए, वहां पर एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन जब मामला सुप्रीम कोर्ट में गया तो उस व्यक्ति को न्याय मिला, इसलिए न्याय मिला और फैसला दिया गया, साथ में जितना भी मुआवजा होना चाहिए वो मुआवजा भी दिया गया। देखें अगर आप भी, आपके भी संपत्ति का कोई अब, अगर अवैध कब्जा करके बैठा हुआ है तो अगर आप अभी तक सूट ऑफ जो पोजीशन है फॉर पोजीशन है अगर आपने फाइल नहीं किया है, यानी कब्जा वापस प्राप्त करने के लिए अगर आपने केस फाइल नहीं किया है और लेकिन जो आपकी जमीन है, जो मकान है, अगर वो कब्जा किए हुए है और उससे आपको इनकम होता था, मतलब वो एक आय का स्रोत था, तो उसमें सबसे पहले आपको समझना होगा कि कितना इनकम होता था। तो ये प्रक्रिया जब तक चलेगा, अगर वो कब्जा नहीं खाली करता है, नहीं छोड़ता आपकी संपत्ति को, तो जब तक प्रक्रिया चलेगा तब तक जितना भी आपका आय होगा उसका मुआवजा मिलेगा। यानी अगर साथ में आप जो है यानी दोनों केस फाइल करेंगे, उस व्यक्ति को नोटिस जाएगा और साथ में मान लेते हैं केस का प्रक्रिया दो साल चला है ना, या पाँच साल चला, आपको जो है घबराने की जरूरत नहीं है, एक एक पैसा आपको वापस मिलेगा। जितना आपका इनकम होना चाहिए वो आपको मिलेगा, जितना आपने खर्च किया कानूनी प्रक्रिया में उसका भी आप दावा कर सकते हैं। तो यानी ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया, ये एक ऐतिहासिक फैसला है इस समस्या को लेकर। अब आपके मन में सवाल आएगा कि कुछ ऐसे कंडीशन है जहां पर ये लागू नहीं होता है। बिल्कुल ऐसे भी कंडीशन है जहां पर ये लागू नहीं होता है। वो कौन सा कंडीशन ऐसा है? देखें, उस कंडीशन की अगर हम बात करेंगे सबसे पहले तो वो ऐसा है कि कोई अगर प्रॉपर्टी जो है, ठीक है, प्रॉपर्टी अगर ज्वाइंट है, ठीक है, अब उसमें से बहुत सारे हिस्सेदार हैं ना, एक हिस्सेदार नहीं है। अब कब्जा करने वाला जो है, कब्जा करने वाला जो है वो अगर भाई है, चाचा है, है ना, कोई हिस्सेदार है, इन सभी लोग अगर जो आपके संपत्ति को कब्जा किए परिवार के लोग हैं, उस संपत्ति में उसका भी कानूनी अधिकार है। यानी जिस संपत्ति का आप दावा कर रहे हैं, ठीक है, वो आपके हिस्से की प्रॉपर्टी होगी, लेकिन कानूनी तौर पर जो है भाई है उसका भी उसमें शेयर बनता है। तो इसमें आप जो है इस प्रॉफिट का दावा नहीं कर सकते हैं, यानी मुआवजा का जो है दावा आप नहीं कर सकते हैं। यानी साफ साफ यही कहें कि अगर कोई ऐसा जो हिस्सेदार कब्जा कर लिया तो उस पर यह दावा जो है वो लागू नहीं होता है। अब यहां पर देखें कि जो कहने का मतलब है इसके, इसमें जो है ना, जब भी मुआवजा दिया जाएगा ना, तो जो इसके रियल ऑनर उन्हीं को मिलेगा। कहने का मतलब है कौन कहलाएगा, जो मतलब मेन ऑनर कौन, वास्तविक जो संपत्ति का मालिक होगा वो कौन कहलाएगा। तो वास्तविक संपत्ति का मालिक वही होगा जिसके नाम से संपत्ति है। इसको समझ लें, जिसके नाम से यानी संपत्ति जो है दर्ज है, वही इसका एक तरह से वास्तविक मालिक होगा और उसी को इसका मुआवजा दिया जाएगा।
ठीक है, तो अगर अगर आपने इस मामले में सूट फॉर पोजीशन का केस नहीं किए हैं तो आपको करना है, और अगर आप करेंगे तो उसके साथ साथ जो है यानी मुआवजा के लिए भी आप दावा पेश करेंगे और आपका जितना भी नुकसान हुआ है वो सारा आप रिकवर करेंगे। यानी आपके, आपको जो है रिकवरी के लिए भी साथ में केस फाइल करना है कि मेरा जो नुकसान हुआ है वो भी हम उस कब्जा करने वाले से वसूल कर रहे हैं। तो ये है सुप्रीम कोर्ट का फैसला, यानी ये ऐतिहासिक फैसला है, यानी कब्जा के साथ साथ अब मुआवजा भी मिलेगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।